हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि Android Studio को स्पीड अप कैसे करते हैं और परफॉर्मेंस इंक्रीज करना हो Android Studio का तो क्या क्या फॉलो करना होता है। तो सबसे पहले आता है एसएसडी। आपके पास एसएसडी नहीं है तो ले लेना, क्योंकि ये बहुत काम आता है। और उसमें एसएसडी में आपको विंडोज़ इंस्टॉल एसएसडी में करना है, एचडीडी में मत करना क्योंकि वो स्लो हो जाए, स्लो होगा। तो आपको एसएसडी यूज़ करना है क्योंकि ये फास्टर है compare to S H D D. Okay, तो आपको एस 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 डी यूज़ करना है। ओके, तो ये मैंने भी एस एस डी वाला लिया है क्योंकि मेरे को पता था कि एस एस डी थोड़ा फास्टर है और मेरा Android Studio भी स्मूथ चलता है क्योंकि मैंने विंडोज़ भी एस एस डी में ही डाला है। ओके, तो ये एस एस डी कर देना, आ, कोई भी ले लेना एस एस डी, थोड़ा मिनिमम रखना टू दो सौ छप्पन G B, G B. Okay, और एच डी डी भी हो एक्स्ट्रा साथ तो वो भी ले लेना, दोनों ज्वाइन करना। मैंने, मेरे पास दोनों है, दोनों स्लॉट अवेलेबल है। आपके पास एक है तो उसको रिप्लेस करके एस एस डी में कन्वर्ट कर देना। ओके, और सेकंड है रैम। रैम इधर, इधर मिनिमम आठ G B Android Studio बोलता है ऑफिशियल वेबसाइट में, पर मैं रिकमेंड करता हूँ कि उसको आप सोलह जी बी तक कर दिए तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। ओके, तो मेरा चौबीस जी बी रैम है, बट मेरे को थोड़ा दूसरा भी काम होता है तो मैं चौबीस जी बी किया हुआ है। आपके पास स्लॉट है, एक और स्लॉट है तो आठ जी बी बढ़ा देना तो फिर सोलह जी बी हो जाएगा, या फिर एक ही स्लॉट है तो आठ जी बी को निकाल के सोलह जी बी ऐड कर देना। ओके, आपके ऊपर डिपेंड है, आपको परफॉर्मेंस इंक्रीज करना है तो ये सारा पैरामीटर आपको फॉलो करना पड़ेंगे। ओके, और, और Android Studio को हमेशा अपडेट करना, ठीक है। जो भी अपडेट आया, ग्रेडल का प्लगइन अपडेट आया, Android Studio का कुछ अपडेट आया तो अपडेटेड रहना, क्योंकि उसमें क्या होगा कि आपका सीपीयू कहीं पे आपका कंज्यूम हो, उन लोगों ने कुछ ऐसा कोड किया है, वो, वो थोड़ा परफॉर्मेंस इशू हो, तो बेटर करने के लिए always update Android Studio. Okay, और फिर है आपको सिंगल प्रोजेक्ट ओपन करना है, मल्टीपल प्रोजेक्ट नहीं ओपन करना है। एक टाइम पे एक ही प्रोजेक्ट Android Studio में ओपन करना, मल्टीपल प्रोजेक्ट मत ओपन करना। आपके पास जो भी रैम है, अभी जो मैंने प्रीवियस पैरामीटर सारे बताए वो है, तो आप मल्टीपल प्रोजेक्ट कर सकते हैं। मैं कभी-कभी तीन प्रोजेक्ट एक साथ ओपन करता हूँ पर मेरे को लैग नहीं करता। और इसका दूसरा ऑप्शन है कि आपको जो भी करंट प्रोजेक्ट है ना Android Studio का, वो Android Studio में ओपन करने का, और आपको कुछ दूसरा प्रोजेक्ट देखना है, खाली देखना है, तो आप सब लाइन या फिर नोटपैड या फिर वी एस कोड, कोई भी ऐसा दूसरा सॉफ्टवेयर में ओपन कीजिएगा तो फिर आपको खाली कोड देखने के लिए। ओके, तो मैं ये, ये करता हूँ कि दूसरे सॉफ्टवेयर को यूज़ करता हूँ। ओके, और मैंने बता दिया कि single project at a time. Okay, और एमुलेटर का मत यूज़ करना, आपके पास आपका पीसी स्लो है तो एमुलेटर मत करना, using use a real device. Okay, आपका मोबाइल है उसको यूएसबी कनेक्ट करके या फिर वाईफाई कनेक्ट करके उस यूज़ करना, तो फिर बेनिफिट रहेगा। क्योंकि एमुलेटर करेंगे ना तो आपकी रैम ज़्यादा जाएगी, क्योंकि एक हमको रैम पर्टिकुलर देना पड़ता है कि तीन जी बी रैम इसको एमुलेटर को दो, तो वो तीन तीन जी बी रैम उसको देता है। तो बाकी का आपने आठ जी बी का स्टोरेज है तो फिर खाली आपके पास पाँच जी बी बचेगा, सॉरी पाँच नहीं चार ही जी बी बचेगा, क्योंकि आठ जी बी पूरा नहीं आता, सेवन पॉइंट समथिंग का कैसे कुछ आता है। ओके, तो use a real device means कि अपना फ़ोन से कनेक्ट करो तो फिर आपका परफॉर्मेंस थोड़ा इंक्रीज रहेगा। ओके, और ये है रिमूव अननेसेसरी प्लगइन, मीन्स कि आपको Android Studio का ही काम है और आपने फालतू का डार्ट Android Studio में इंस्टॉल किया है प्लगइन, या फिर कुछ आप प्लगइन यूज़ नहीं कर रहे हो तो उसको डिसेबल कर दो या फिर रिमूव कर दो। ओके ओके और कुछ आपने मटीरियल मल्टीपल थीम्स आपने डाल के रखी है, मल्टीपल प्लगइन्स डाल के रखे हैं जो आपके काम के नहीं है, आपने लगा कि हाँ ये काम आएगा बट अभी काम नहीं है तो उसको अनइंस्टॉल कर दो। ओके, तो ये स्टोरेज का आपका इशू चला जाएगा। Okay, free up space and caching, इसको करने के लिए आपको क्या करना है, बेसिकली आपको मैं दिखा देता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, Android Studio Android Studio open करना है, कोई भी प्रोजेक्ट ओपन करना, उसमें आपको फाइल में जाने का, फिर यहाँ पे इनवैलिड कैश का ऑप्शन है उस पर ऊपर क्लिक करना और, और क्लियर जो है ना उसको ये सारे को टिक मार्क करके ओके कर देना। ये इससे क्या होगा, जो भी आपकी कैशिंग हुई ना वो सारी डिलीट हो जाएगी। ओके, बट इसमें एक दिक्कत क्या आती है कि जब भी आप प्रोजेक्ट ओपन करोगे ना तो अभी थोड़ा टाइम लगेगा उसको ओपन है, क्योंकि वो सारे ग्रेडल अपने आप फिर से रीलोड होगी। ओके, बट ये तो तुम्हारा स्टोरेज का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, बट ये थोड़ा इशू रहेगा कि थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि मैं भी कभी करता हूँ तो मेरा पीसी भी थोड़ा हीट करता है, मेरे पास चौबीस जी बी रैम है तभी भी हीट करता है, क्योंकि ये Android Studio का प्रॉब्लम है तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते उसमें। ओके, फिर आता है हीप साइज। ये मैंने कल शॉर्ट वीडियो डाला था, आज भी दिख-, दिखा देता हूँ कि हम Android Studio में भी मेमोरी अलोकेशन कर सकते हैं कि कितनी मेमोरी हमको देनी है। तो वो कैसे करते हैं, सिंपली आपको क्या करना है, फाइल्स में जाने का, फिर सेटिंग्स में जाने का, फिर आपको ये सिस्टम में जाके मेमोरी सेटिंग, ओके, जो भी डिफ़ॉल्ट हो ना उसके नीचे का जो भी है ना वो ले लेना, इतना सात जी बी मत लेना, क्योंकि थोड़ा जो अपना हिसाब से अपना सिस्टम के हिसाब से आपको देखना कि क्या सूटेबल है। ओके, तो और इसको अप्लाई करके ओके कर देना। मैं इधर डिफ़ॉल्ट दो जी बी है, बट मैंने उसको चार जी बी तक, तीन, तीन जी बी तक उसको खींचा है। ओके, क्योंकि मेरे को इतना ही बेनिफिट लगा, क्योंकि मेरे में ऐसा, मैं तीन प्रोजेक्ट भी ओपन करता हूँ तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं आती है। ओके, और एक लास्ट चीज़ मैं आज आपको एक लास्ट टिप दे देता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है कि आपके पास ग्राफिक्स कार्ड हो ना, ये कब किसी लैपटॉप में वर्क करेगा नहीं करेगा वो मुझे नहीं पता, मेरे में नहीं वर्क कर रहा है, बट आप ट्राई करके देख लिया आपके शायद में वर्क कर जाए। तो आपको क्या करना है, इस Android Studio को हमको ग्राफिक्स कार्ड में ऐड करना है। मीन्स कि जब भी ओपन हो ना तो उसको ग्राफिक्स कार्ड में रन हो, मीन्स कि थोड़ा जो भी ग्राफिक्स कार्ड में हाई परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस देता है। आपके पास ग्राफिक्स कार्ड है अवेलेबल है तो आपको ये Android Studio प्रोवाइड करता है कि हम इसको ग्राफिक्स कार्ड ऐड करते हैं। वो कैसे करते हैं, बेसिकली विंडोज़ प्रोवाइड करता है, Android Studio प्रोवाइड नहीं करता है। मेरे को बोलने में थोड़ी गलती हो गई, कोई बात नहीं। आपको कैसे ऐड करना है, अभी मैक का तो मुझे पता नहीं और लिनक्स का भी मुझे पता नहीं है कैसे करते हैं, पर विंडोज़ का मैं बता देता हूँ। सिंपली आपको स्टार्ट ओपन करना है, फिर ग्राफिक्स सेटिंग सर्च करना है। ओके, फिर ग्राफिक्स सेटिंग में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे Android Studio का जो भी वर्जन होगा ना वो आप पे दिखेगा। फिर यहाँ पे ऑप्शन में जाने का, फिर यहाँ पे हाई परफॉर्मेंस में यहाँ पे देखिए जीपीयू मेरा एनवीडिया का दिखा रहा है, फिर उसको सिलेक्ट कर देना और सेव कर देना। ओके, ये किसी में वर्क करेगा किसी में वर्क नहीं भी करेगा, मेरे में नहीं वर्क कर रहा है, मैं इंस्टॉल ही बोल रहा हूँ कि नहीं मेरे में नहीं वर्क कर रहा है, बट आपके में वर्क करता भी हो तो आप एक बार देख लेना, वर्क करे तो रहने देना, नहीं करे वो तो भी, तो भी रहने देता। कभी शायद आगे जाके इन लोगों ने कुछ अपडेट दिया तो उसमें वर्क कर रहा है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको कुछ चेंज करना नहीं होगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही। तो सीखते रहिए, सिखाते रहिए। अब जो।